हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और अपनी सेहत का अच्छे से ध्यान रख रहे होंगे। वेल ग्रे हेयर के लिए आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक Newremedy जो कि नेचुरल लीफ से बनके तैयार होती है। जी हाँ, और बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के, किसी भी उम्र के आप हों इसका इस्तेमाल कर सकते हैं नेचुरली, और ये बनने में बहुत ही इफ़ेक्टिवली तरीके से बन के आपके बालों पे असर करती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको लोहे की कढ़ाई लेनी है और इसमें ऐड करना है एक गिलास आंवला जूस। आप इस समय फ्रेश आंवला जूस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मार्केट में आंवला अवेलेबल है, आप इसे लीजिए, मिक्सी में ग्राइंड कीजिए, इसका जूस निकाल के रेडी कर लीजिए। इसके बाद आपको इसमें ये कुछ खास लीव्स ऐड करनी है, जिसमें मैंने यहाँ पे तीन अलग तरह की खास लीव्स ली हुई हैं, जिसमें सबसे पहले है हमारी यहाँ पे सदाबहार लीव्स, जिसे बारहमासी भी कहा जाता है क्योंकि ये बारह महीने खिली रहती हैं। इसके अलावा मैंने यहाँ पे लिया है मीठा नीम यानी कि करी लीव्स, करी पत्ता। और थर्ड नंबर पे यहाँ पे मैंने लिया है हिबिस्कस लीफ यानी कि गुड़हल की पत्तियाँ। इन तीनों लीव्स को आपको ले करके अच्छे से वॉश करके क्लीन करना है एंड इस आंवला जूस के अंदर डाल देना है। तो ये डिकॉक्शन आपको रेडी करना है और इसे आपको तब तक बॉयल करना है जब तक कि पानी का जो जूस का पूरा कलर है वो चेंज ना हो जाए, पत्तियाँ सॉफ्ट हो जाएं और इनके जो भी अर्क हैं वो इन्फ्यूज़ हो जाएं इस पानी के अंदर। आंवला जूस या आंवला हमारी सेहत के लिए जितना अच्छा और फ़ायदेमंद माना जाता है, उतना ही ये हमारे बालों और स्किन के लिए भी अच्छा होता है। इसमें विटामिन सी की मात्रा अधिक होती है। इसके अलावा इसमें आयरन और मैग्नीशियम भी भरपूर पाया जाता है। इन पत्तियों की बात करें तो ये पत्तियां प्रीमेच्योर ग्रे हेयर के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती हैं और बहुत ही फ़ायदेमंद होती हैं। होल हेल्थ की अगर बात करें तो उसके लिए भी ये बेहद ही फ़ायदेमंद होती हैं। बालों के टेक्सचर को इम्प्रूव करने के लिए, बालों को सॉफ्ट बनाने के लिए, फ्रीजी हेयर हैं उनको अच्छा करने के लिए, डैमेज हेयर को रिपेयर करने के लिए, स्प्लिट एंड्स या फिर बालों की ग्रोथ के लिए भी ये बहुत अच्छी मानी जाती है। आपको इन्हें बॉयल करके अच्छे से जब पानी की क्वांटिटी कम हो जाए तो इन पत्तियों को क्या करना है, आपको स्ट्रेन करके निकाल लेना है। इन पत्तियों की खासियत ये है कि ये नेचुरल है और बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के सभी को सूट करती हैं, ऑल हेयर टाइप्स हैं और आपकी सर की स्किन त्वचा कैसी भी हो ये आपको बिल्कुल सूट करेगी, किसी तरीके का कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगी। धीरे धीरे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो कलर है वो चेंज हो रहा है, पानी का कलर भी चेंज हो गया है और पत्तियाँ जो हैं, पत्तियों का कलर भी चेंज हो गया है, साथ ही साथ पत्तियाँ काफ़ी सॉफ्ट भी हो गई हैं। तो अब क्या करना है, इन पत्तियों को आपको अलग निकाल के रख लेना है और ये जो पानी सिर्फ सिंगल बच रहा है उसमें आपको क्या करना है, ऐड करने हैं पाउडर्स। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पत्तियों को किनारे कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे पत्तियों को निकाल लिया है। अब आपको इसमें ऐड करने हैं पाउडर्स। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक चम्मच भृंगराज पाउडर ऐड करना है। भृंगराज पाउडर हमारे बालों की सभी समस्याओं को दूर करने के लिए अति उत्तम माना जाता है। इसके साथ आपको यहाँ पे ऐड करना है चाय पत्ती का पाउडर, जिसे आप घर पे ही बना सकती हैं बहुत ही आसानी से। अब आपको इन दोनों पाउडर को इस पानी में अच्छे से मिक्स करना है और इसे साथ में तब तक बॉयल करना है जब तक कि इसकी कंसिस्टेंसी थिक उसमें ना आ जाए, यानी कि बहुत ज़्यादा लिक्विड अभी है तो इसे पकाना ज़रूरी है साथ ही साथ। तो जैसे जैसे आप इसे बॉयल करते जाएंगे धीमी आंच पे, वैसे वैसे ये गाढ़ा होता जाएगा और आपका एक अच्छा सा पैक बन के यहाँ पे रेडी होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि धीरे धीरे इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो यहाँ पे थिक हो गई है। जब ये अच्छे से थिक एक कंसिस्टेंसी में आ जाए तो आपको यहाँ पे गैस के फ्लेम को बंद कर देना है, इसे ठंडा होने देना है और आप चाहें तो इसे किसी अनदर बोल में भी निकाल सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सो, मैंने यहाँ पे इसे एक अनदर बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है ठंडा होने के बाद। तो ये आपका एक हेयर पैक बन के रेडी हुआ है। इसी को ही आपको बालों में अप्लाई करना है। अपने पूरे बालों में, जड़ों में अच्छे से लगाना है। लगाने के बाद तकरीबन आपको दो घंटे तक के लिए छोड़ना है और हेयर वॉश करना है नॉर्मल पानी से। इवनिंग में ऑयलिंग आपको ज़रूर से करनी है, इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखिए, ऑयलिंग स्किप नहीं करनी है, ऑयलिंग करनी है और नेक्स्ट मॉर्निंग आपको Shampoo करना है। हफ्ते में एक बार इस मैजिकल से नेचुरल नुस्खे को इस्तेमाल करें अपने बालों में और आप विजिबल रिजल्ट्स देखने को आपको मिलेगा। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ और टूट रहे हैं तो उसकी समस्या एक बार में ही ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा अगर आपके कम बाल सफ़ेद हैं तो वो उस पर भी एक ही बार में अच्छा सा आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। कंटिन्यूस इसे इस्तेमाल करेंगे तो नेचुरली आपके सफ़ेद बाल पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएंगे। इसके अलावा आप अपने डाइट में थोड़ा सा ध्यान दें, जैसे कि हरी सब्जियां और विटामिन सी युक्त चीज़ें ज़रूर खाएं। आशा करती हूँ आज की रेमेडी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Bye bye and take care, अपना ध्यान रखिए।